जय हिंद दोस्तों, क्या हाल चाल, कैसे आप लोग? उम्मीद है आप सब बहुत अच्छे से होंगे। स्वागत है आपके इस वीडियो में। इस वीडियो में हम बात करेंगे दोस्तों Lucknow university BEd first year का सेकेंड सेमेस्टर का फर्स्ट पेपर, जो फर्स्ट कॉमन पेपर है, उसकी बुक मेरे पास है, विद्यालय प्रबंधन एवं स्वास्थ्य विज्ञान, school management and hygiene. दोस्तों ये बीएड सेकेंड सेमेस्टर में आपका कॉमन पेपर है, हर एक बच्चे को ये पेपर देना है। तो हम इस वीडियो में इसकी जो फर्स्ट यूनिट है, जहाँ से 16 नंबर के सवाल आते हैं, उसको आज हम यहाँ पे डिस्कस करने वाले हैं। पहले मैं आपको बता दूं कि इस पूरे फर्स्ट यूनिट में आपको पढ़ना क्या है। देखिए इस फर्स्ट यूनिट में तीन टॉपिक है आपका, और तीनों टॉपिक बहुत आसान है, और इन तीनों टॉपिक से कम से कम दो सवाल आपके जरूर पूछे जाएंगे। तो अगर आप सिलेबस पे नज़र डालेंगे तो फर्स्ट यूनिट में आपका तीन पॉइंट्स है, तीन पॉइंट पढ़ना है, और वो क्या है। पहला है दोस्तों प्रबंधन, मतलब school management कह लीजिए या मैनेजमेंट कह लीजिए। तो जनरली आपको पढ़ना है कि मैनेजमेंट होता क्या है, प्रबंधन किसे कहते हैं, इसके कार्य क्या होते हैं, इसकी विशेषता क्या होती है, इसके उद्देश्य क्या होते हैं। तो फर्स्ट जो टॉपिक आपको पढ़ना है वो पढ़ना है आपको प्रबंधन के बारे में। सेकेंड दोस्तों क्लासरूम, जिसको कक्षा कक्ष प्रबंधन, क्लासरूम मैनेजमेंट आपको पढ़ना है। तीसरा है दोस्तों कि विद्यालय के प्रबंधन में गुणवत्ता सुधार हेतु स्वॉट विश्लेषण। स्वॉट विश्लेषण दोस्तों एक स्वॉट एनालिसिस एक जनरली कॉन्सेप्ट होता है। आप, आप चाहे अपने करियर को लेकर काउंसलिंग कर रहे हो, चाहे आप स्कूल का को चला रहे हो, चाहे आप कोई, अ, कोई बिजनेस चला रहे हो, एक स्वॉट एनालिसिस होता है जब हम अपने जो भी प्रोसेस, जो भी ऑपरेशन करते हैं उसकी एक एनालिसिस करते हैं। So this is all about the three topic which included in the first unit of your first subject, school management and hygiene. So in this video we are going to discuss completely the first topic, which is management, school management, meaning, definitions, characteristics, objectives and everything. जो भी सवाल आपसे बीएड में अब तक पूछे गए हैं या जो पूछे जाने की संभावना है, we'll discuss each and every point for the first point, which is what school management. So if I hope you are ready. If you are ready, let's get start the video. और चलो शुरू करते हैं इस वीडियो को और पढ़ते हैं। बात हम किसकी कर रहे हैं, Lucknow university BEd second semester first unit, जहां से आपको कम से कम, आप इस वीडियो को रिकॉर्ड कर लीजिए या स्क्रीनशॉट ले लीजिए, कम से कम आपको यहाँ पे एक सवाल जरूर आपके एग्जाम में देखने को मिलेगा। So without beeping around the words, let get started the videos and let's get the first point, which is what प्रबंधन का अर्थ एवं परिभाषा, the meaning and the definitions of management, what exactly the management is. Management का मतलब क्या होता है, जब वर्ड देखेंगे तो मैनेजमेंट, किसी चीज़ को मैनेज करना, किसी चीज़ का संचालन करना, किसी चीज़ का प्रबंध करना, किसी लोगों से काम कराना। So this is all about the management. हम, अ, मैनेजमेंट के अर्थ समझे उसके पहले मैं आपको कुछ चीज़ दिखाना चाहता हूँ। इन वर्ड को याद रखिएगा, इन शब्दों को याद रखिएगा। मुझे पता है कि बहुत सारे लोग, अ, एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से वीडियोस को देखते हैं, एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से वीडियो को, अ, देखते हैं और पढ़ाई करते हैं। ये जो वर्ड है ना, पी ओ जिसे P O S D C O R B, इसको शॉर्ट में पोस्ट कॉब कहते हैं, ठीक है। पोस्ट कॉब अगर ये वर्ड याद रहेगा तो पूरे मैनेजमेंट के बारे में आप लिख लेंगे। याद रखिएगा, planning, organisation, staffing, directing, coordination, reporting and budgeting, नियोजन, संगठन, नियुक्ति, निर्देशन, समन्वय, विवरण और बजट, इन्हीं शब्दों से पूरा आपका मैनेजमेंट यहाँ पे टॉपिक निकल के आ जाएगा। तो चलिए पहले शुरू करते हैं और देखते हैं कि प्रबंधन का अर्थ क्या होता है। देखिए, प्रबंधन का मतलब होता है, प्रबंधन एक व्यापक एवं जटिल प्रत्यय है, कॉन्सेप्ट है। It's a very broad और कॉम्प्लिकेटेड कॉन्सेप्ट। क्या होता है भाई? व्यक्तियों के समूह अर्थात संगठन को निर्देशित करना। समझ में आ गई बात? व्यक्तियों के समूह को, the group of people को आप निर्देशित कर रहे हैं, डायरेक्ट कर रहे हैं, समन्वित एवं एकाग्रित करने के, करने के लिए प्रबंधन की आवश्यकता होती है। प्रबंधन का अर्थ क्या होता है? जैसे संगठन में व्यक्तियों से कार्य कराना, ग्रुप ऑफ पीपल से आपका कार्य कराना। जरा प्रैक्टिकली समझते हैं, आपके स्कूल का मैनेजमेंट है तो आपके स्कूल का मैनेजमेंट करता क्या है? आपके स्कूल का मैनेजमेंट पूरा कंट्रोल करता है आपके स्कूल में कैसे पढ़ाई हो, टीचर से कैसे पढ़वाना है, टीचर से कैसे काम निकलवाना है, बच्चों से कैसे प्रैक्टिकल कराना है। तो जो मैनेजमेंट, जो प्रबंधन एक लोगों का नहीं होता, वो ग्रुप ऑफ पीपल होता है। वो ग्रुप ऑफ पीपल मिलकर एक मैनेजमेंट बनाते हैं और किससे काम निकवा निकलवाते हैं? लोगों के समूह से वो काम करवाते हैं, लोगों के समूह से काम निकलवाते हैं। मैनेजमेंट क्या करता है? मैनेजमेंट प्लानिंग करता है, मैनेजमेंट डायरेक्शन देता है, मैनेजमेंट कोऑर्डिनेट करता है, मैनेजमेंट बजट, पैसे की व्यवस्था करता है। आपके स्कूल में, महाविद्यालय में, कॉलेज में अगर पैसे की कमी हो तो टीचर की रिस्पॉन्सिबिलिटी नहीं है कि कैसे सैलरी देना है, वो मैनेजमेंट की रिस्पॉन्सिबिलिटी है कि कैसे सैलरी देना है। तो बजटिंग की व्यवस्था कौन करता है? मैनेजमेंट करता है, ठीक है। अंग्रेजी शब्दों में मैनेजमेंट टैक्टफुली, मैं लोगों को टैक्टफुली मैनेज करने की कला क्या कहलाती है? मैनेजमेंट कहलाती है। अर्थात व्यक्तियों को व्यवस्थित विधि से कार्य कराने की कला को मैनेजमेंट कहा जाता है। व्यक्तियों को क्या करते हैं भाई? कार्य कराने की कला को हम क्या कहते हैं? मैनेजमेंट कहते हैं। अब यहाँ पे समझिए, आपसे एग्जाम्स में जब पूछेगा प्रबंधन, तो प्रबंधन को आप लिखेंगे कि एक व्यापक और जटिल संप्रत्यय है, it's a very broader और कॉम्प्लिकेटेड कॉन्सेप्ट। इसमें करते क्या है, हम व्यक्तियों के समूह को निर्देशित करते हैं, समन्वय करते हैं, एकाग्रित करते हैं उनको। मैंने जैसे बताया आपको, हम प्लानिंग करते हैं, हम डायरेक्शन देते हैं, हम कोऑर्डिनेट करते हैं, हम कंट्रोल करते हैं, हम बजट करते हैं, हम नियुक्ति करते हैं, स्टाफ करते हैं। ये सारी चीज़ें कौन करता है? मैनेजमेंट करता है। तो मैनेजमेंट क्या है? द ग्रुप ऑफ पीपल है, जो ग्रुप ऑफ पीपल को क्या करता है? मैनेज करता है, ठीक है। चलिए अभी आगे और क्लियर हो जाएगा। कुछ परिभाषाएं देखेंगे तो वहाँ से और कॉन्सेप्ट क्लियर होगा। जैसे पहला परिभाषा एफ डब्ल्यू टेलर ने कहा था कि प्रबंधन यह जानने की कला है कि आप व्यक्तियों से वास्तव में क्या काम लेना चाहते हैं और फिर यह देखना कि उसके सबसे मितव्ययी तथा उत्तम ढंग से पूरा हो। मितव्ययी का मतलब कम खर्च में, ठीक है। According to F W Taylor, management is an art of knowing exactly what you want to do from man Do, then seeing that they do it in the best and economical way. Management एक कला है कि आप ये जानें कि आप टीचर से क्या कराना चाहते हैं और कम समय में कम खर्चे में बेहतरीन तरीके से आप उसको कैसे करा दें, ये एक मैनेजमेंट की कला होती है। मैनेजमेंट सबसे भी हो नहीं पाता क्योंकि मैनेजमेंट में कभी-कभी आपको गुस्सा दिखाना पड़ता है, कभी-कभी आपको मोटिवेट करना पड़ता है, कभी-कभी आपको प्यार करना पड़ता है, कभी-कभी आपको फुसला के ऐसे करके अभी आपको काम चलाना पड़ता है, ठीक है। तो दूसरा हम डेफिनेशन देखेंगे। रॉबर्ट अल्बॉन्स ने कहा था कि प्रबंधन पर्यावरण को बनाए रखने तथा उसे बनाने का कार्य है जिसमें व्यक्ति अपने लक्ष्यों को कुशलता एवं प्रभावी ढंग से प्राप्त कर सके। Management is the work of creating and maintaining environment in which people can achieve their goal efficiently. क्या है भाई, एक आप इन्वायरमेंट बनाने की कला है जहाँ पे जो लोग हो वो अपना गोल एफिशिएंटली अचीव कर सके। पर्यावरण प्रबंधन क्या है, एक पर्यावरण बनाए बनाए रखने और उसे बनाने का कार्य करता है मैनेजमेंट। मतलब टीचिंग एक इन्वायरमेंट बनाया जाए आपके कॉलेज में, लर्निंग इन्वायरमेंट बनाया जाए, ये सारा काम कौन करता है, मैनेजमेंट देखता है, ठीक है। कुछ और डेफिनेशन देख लेंगे। मैं मैं ईजी डेफिनेशन, देखो आपके एग्जाम में डेफिनेशन तो लिखना ही पड़ेगा, परिभाषा लिखना पड़ेगा, इसलिए मैं आपके लिए ईजी डेफिनेशन लेके आया हूँ, ठीक है। आ, यहाँ पे हैरोल्ड ने कहा था कि प्रबंधन औपचारिक रूप से संगठित दलों में व्यक्तियों द्वारा व उनके साथ मिलकर काम करने की कला है, ठीक है, कोई दिक्कत, आसान परिभाषा है। Management is the art of getting things done through others and with formally organised group. ये हो गई एक लास्ट परिभाषा यहाँ पे हो गई। अब आइए एक और परिभाषा देख लीजिए। हेनरी फ्योल ने कहा था, ये अच्छी परिभाषा है इसलिए मैं इसको यहाँ पे मेंशन कर रहा हूँ। हेनरी, हेनरी फ्योल ने कहा था कि प्रबंधन का अर्थ पूर्वानुमान लगाना, योजना बनाना, संगठन करना, निर्देशन करना, समन्वय करना तथा अन्य कार्यों को नियंत्रण करने से है। This is the best definition. The management is the forecast to plan, to organise, to command, to coordinate and to control the activity of others. आपका जो स्कूल का मैनेजमेंट है वो क्या करता है दोस्तों, पूर्वानुमान लगाता है, योजना बनाता है, संगठन करता है, टीचर्स को डायरेक्ट करता है, निर्देशन देता है, समन्वय कर बनाता है और, और सभी कार्यों को क्या करता है, कंट्रोल करता है, नियंत्रण करता है। Got it, get the point. तो यहाँ से हो गई बात किसकी, मैनेजमेंट की। यहाँ से आप उसकी अर्थ और परिभाषा में लिख लेंगे। अब आइए हम बात करते हैं फंक्शंस ऑफ मैनेजमेंट। अभी तक यहाँ तक भी आप समझ चुके हैं, अब सेम चीज़ें आप आएंगी, ठीक है। वन मोर टाइम क्या होगा, सेम चीज़ें आएंगी। मैनेजमेंट का अगर हम कार्य की बात करें, द फंक्शंस ऑफ मैनेजमेंट की बात करें, तो बस ये जानिए कि आपके स्कूल में क्या क्या कार्य करता है। कुछ महान लोग रहे हैं लेखक जिन्होंने प्रबंधन के कार्य को अलग अलग बताया। अब यहाँ पे मैं एक पॉइंट आपको बता दूँ, सॉरी टू इंटरप्ट you, थोड़ा सा मैं आपको कुछ अच्छी चीज़ें बताना चाहूँगा। देखिए यही वो फ़र्क डाल देगा आपके में और दूसरों के मार्क्स में। आप सब लिखेंगे, देखिए जनरली आप में और जो सबसे ज़्यादा टॉपर होगा ना उसके में 10 से 15 नंबर का फ़र्क होगा, और ये फ़र्क यहीं से ला देता है। जब आप लेखक के नाम लिखते हैं और उन्होंने क्या कहा लिखते हैं तो एग्जामिनर को लगता है कि लिटरली ये बच्चा पढ़ा लिखा है। समझ में आ गई बात। तो मैं आपसे रिक्वेस्ट करूंगा, क्योंकि ये सवाल आएगा ही आएगा, लिख के रखिएगा, आएगा, ठीक है।
तो मैं आपसे रिक्वेस्ट करूंगा, हम्बली रिक्वेस्ट करूंगा कि आप इनको याद कर लीजिएगा। और अगर कुछ नहीं याद कर सके तो मैंने जो पोस्ट का बताया था वो लूथर गुलिक ने दिया था। लूथर गुलिक ने ये कार्य बताया था कि पोस्ट कार्य एक मैनेजमेंट का काम है, जिसको किसने बताया, लूथर गुलिक ने बताया था। ये एटलीस्ट याद कर लीजिएगा, बाकी सब सेम है अगर आपसे ये सारे याद ना हो पाए तो, ठीक है, बट आप प्लीज़ ज़रूर याद कर लीजिएगा। लूथर गुलिक तो कंपलसरी याद कर लीजिएगा। हेनरी फोयल ने कहा था कि मैनेजमेंट का क्या काम होता है। मैनेजमेंट का काम होता है प्लानिंग करना, नियोजन करना, उसको संगठन करना, ऑर्गेनाइज करना, आदेश देना, ठीक है, ऑर्डर देना, समन्वय और नियंत्रण करना। ये किसने कहा था, हेनरी फोयल ने कहा था, ठीक है। तो इस तरीके से अगर आप याद कर लेंगे तो बहुत ही ज़्यादा अच्छा होगा। अगर नहीं याद करेंगे तो कम से कम दो तीन तो आप ज़रूर याद कर लीजिएगा। रॉल्फ डेविस ने कहा था, क्या कहा था कि नियोजन, संगठन और नियंत्रण क्या होता है, ये एक मैनेजमेंट का काम होता है, ठीक है, मैनेजमेंट का फंक्शन होता है, मैनेजमेंट का कार्य होता है। ठीक वैसे ही कुंच एवं ओ डोनाल्ड ने कहा था नियोजन, संगठन, नियुक्ति, निर्देशन और नियंत्रण, ये क्या होता है, मैनेजमेंट का कार्य होता है। अब मेरे फेवरेट लूथर गुलिक ने कहा था कि पोस्ट कॉब, पोस्ट का नियोजन, संगठन, नियुक्ति, निर्देशन, समन्वय, विवरण देना, बजटिंग करना, ये मैनेजमेंट का काम होता है, प्रबंधन का कार्य होता है। ब्रेक ने भी कहा था नियोजन, संगठन, अभिप्रेरणा, समन्वय, नियंत्रण। और इसी तरह लिंडॉल ऑर्विक ने कहा था नियोजन, संगठन, आदेश, समन्वय, संदेशावाहन और पूर्वानुमान और जांच। सो इन लोगों ने ये काम बताए हैं अपने फेमस किताबों में, अपने फेमस फिलोसफीज में ये लोग इनके काम बताए हैं। अब हम सबको तो नहीं डिस्कस करेंगे क्योंकि सबने सब लगभग सेम कहा था। हम जो हम यहाँ पे डिस्कस करेंगे लूथर गुलिक ने जो कहा था, और जो मैंने पहले भी आपको बताया था कि लूथर गुलिक ने जो कहा था उसको हम यहाँ पे क्या करेंगे दोस्तों, हम यहाँ पे देख लेंगे। चलिए, लूथर गुलिक ने क्या कहा था, जो लूथर गुलिक ने पोस्ट कार्ब का कॉन्सेप्ट दिया था, और कई बार दोस्तों मैं आपको बता दूं, कई बार आपसे एग्जाम्स में डायरेक्ट यही पूछ लेगा कि what do you mean by post carb, post carb से आप क्या समझते हैं, उसको एक्सप्लेन करिए। तो पोस्ट कार्ब का फुल फॉर्म जरूर याद कर लीजिएगा। पी से P for planning, O for organisation, S for staffing, S for staffing, D for directions, C O को for coordinations, R for reporting और बी फॉर बजटिंग, ठीक है। प्लानिंग मतलब नियोजन करना, प्लान करना चीज़ों को, संगठन करना, नियुक्ति करना, निर्देशन देना, समन्वय स्थापित करना, विवरण देना और बजट देना, ठीक है। ये किसका काम हो गया, ये काम हो गया दोस्तों मैनेजमेंट का काम हो गया। अब आप इसको एक्सप्लेन करेंगे। एक्सप्लेन कैसे करेंगे, पहले आप हेडिंग डालेंगे प्लानिंग और नियोजन करना। अब इसमें आप लिखेंगे कि मैनेजमेंट क्या-क्या प्लान करता है। मैनेजमेंट प्लान करता है कि उसको कॉलेज कब से चलाना है, किस टीचर को कौन सा काम देना है, किस टीचर को कौन सा सब्जेक्ट देना है, किस टीचर से प्रैक्टिकल कराना है, ये सारा प्लानिंग कौन करता है, मैनेजमेंट करता है। इसके अलावा आपको क्या-क्या मटेरियल्स चाहिए, लाइब्रेरी में कौन सी बुक होनी चाहिए, कौन से क्लासरूम में आपकी क्लास चलेगी, कब आपका गेम पीरियड होगा, कब आपका प्रैक्टिकल होगा, कब आपका वेकेशन होगा, ये सारी चीज़ें कौन डिसाइड करता है, मैनेजमेंट काम करता है। तो प्लानिंग जब आप डालेंगे ना, तो प्लानिंग के अंदर इन सारी चीज़ों को लिखेंगे कि मैनेजमेंट जो प्रबंधन होता है वो आपका सारी चीज़ प्लान करता है। दूसरा दोस्तों, संगठन ऑर्गेनाइज करता है, इन सारी चीज़ों को ऑर्गेनाइज करा के कार्य कराता है, इसका भी काम कौन करता है। स्टाफिंग नियुक्ति, अगर मान लीजिए आपका कोई एक टीचर नहीं है किसी सब्जेक्ट का, तो ये दूसरे टीचर की रिस्पॉन्सिबिलिटी नहीं है कि एक नए टीचर की बंदोबस्त करना, नहीं, ये काम किसका है? मैनेजमेंट। मैनेजमेंट इंटरव्यू लेगा, पहले तो वैकेंसीज आउट करेगा, फिर इंटरव्यू लेगा, फिर सिलेक्शन करेगा, फिर डेमो क्लास लेगा, फिर इस तरीके से वो क्या करेगा, नियुक्ति करेगा, कितने सैलरीज पे डिस्कशन करके। तो इसकी कौन सा कार्य करता है? मैनेजमेंट, यानी कि प्रबंधन करता है। डायरेक्शंस, निर्देशन किसका रहेगा? मैनेजमेंट का रहेगा। समन्वय, कोऑर्डिनेशन। अब कोऑर्डिनेशन का मतलब आप यूँ समझिए, टीचर और मैनेजमेंट का कोऑर्डिनेशन, टीचर और स्टूडेंट का कोऑर्डिनेशन, पेरेंट्स का और टीचर का कोऑर्डिनेशन, कंप्लीट कोऑर्डिनेशन, जितने भी स्टाफ हैं सबके बीच का कोऑर्डिनेशन का काम किसका होगा? मैनेजमेंट का होगा। कई बार एक टीचर दूसरे टीचर की बुराई कर देते हैं, एक टीचर दूसरे टीचर की शिकायत कर देते हैं। कई बार ब्रांचेस में झगड़ा हो जाता है, सेक्शन ए की लड़ाई सेक्शन बी से हो गई, सेक्शन बी की सेक्शन सी से हो गई, बीएड का डीएलएड से हो गया, डीएलएड का बीएड से हो गया, इस तरीके से मतभेद हो जाता है। तो उस वहाँ पे दोस्तों, वहाँ पे समन्वय कोऑर्डिनेशन कौन करेगा? आपका मैनेजमेंट करेगा, क्योंकि उसके लिए तो सारे बच्चे अपने। दूसरा दोस्तों, रिपोर्ट तैयार करना, विवरण देना कि किसका परफॉर्मेंस कैसा रहा, किसकी सैलरी गई, किसकी सैलरी नहीं गई, कोई एब्सेंट रहा, कौन एब्सेंट नहीं रहा, कौन पास हुआ, कौन फेल हुआ, किसका प्रैक्टिकल छूटा, किसका एग्जाम हुआ, किसका एग्जाम, ये सारी जो रिपोर्टिंग का काम किसका होता है? मैनेजमेंट का काम होता है। और last but not the least, budgeting, पैसे का इंतजाम करना, इकोनॉमिकल बजट व्यवस्था करना, इकोनॉमिकल मैनेज करना, ये भी किसका काम होता है? मैनेजमेंट का काम होता है, प्रबंधन का काम होता है। तो अगर आप इसको एक्सप्लेन कर देंगे ना, आपका एग्जामिनर भी कहेगा वाह बच्चा क्या लिख के आया है, वाह वाह वाह, दिल खुश हो जाएगा आपके एग्जामिनर का। तो इस चीज़ को आप डेफिनेटली याद कर लीजिएगा और ऊपर लिख दीजिएगा किसके, किसने कहा था? लूथर गुलिक। जी हाँ दोस्तों, यहाँ पे लूथर गुलिक ने ये कार्य बताया था। So according to Luther Gulick there are a fix function of the management. Luther Gulick के द्वारा प्रबंधन का कार्य निम्न है, क्या, जिसे हम संक्षिप्त में पोस्ट कार्ब करते हैं। In short we call this as a POSDCoRB. अब फिर हम उसको एक्सप्लेन करेंगे हेडिंग डाल के, फिर उसके बाद लिखते जाएंगे, एग्जामिनर कहेगा वाह बच्चा क्या लिख के आया। यहाँ तक बात समझ में आ गई, कोई दिक्कत, कोई दिक्कत नहीं। चलिए इस वीडियो को हम यहीं समाप्त करेंगे, लेकिन कुछ और चीज़ें हम यहाँ पे देख लेते हैं। क्या भाई, प्रबंधन की विशेषताएं देख लेते हैं। जनरली सवाल यहीं से आएगा कि प्रबंधन के अर्थ, प्रबंधन की परिभाषा, प्रबंधन के कार्य, इतना समझ जाएंगे, मस्त लिख के आएंगे। कुछ और पॉइंट मैं आपको दे देता हूं ताकि आपको पेजेस बढ़ाने में आसानी हो जाएगा। आप डाल दीजिएगा प्रबंधन की विशेषता क्या होती है, what are the characteristics of the management. प्रबंधन दोस्तों एक उद्देश्यपूर्ण प्रक्रिया है। क्या भाई उद्देश्य, management is a purposeful process. हर प्रबंधन का एक उद्देश्य होता है। जैसे एग्जाम्पल के तौर पे मैनेजमेंट के भी कुछ पार्ट्स डिवाइड होते हैं। जैसे वो एक आप यूँ समझिए कि एक टीचर का कोऑर्डिनेशन देखेगा कि क्लासरूम में पढ़ाई कैसी हो रही है, एक फॉर्म एडमिशन्स एग्जामिनेशन डिपार्टमेंट वो एग्जामिनेशन देखेगा, एक स्कॉलरशिप देखेगा। तो सबका क्या होता है भाई, अपना अपना उद्देश्य होता है। तो मैनेजमेंट क्या है भाई, एक उद्देश्यपूर्ण प्रक्रिया है, एक उद्देश्य के लिए काम किया जाता है, ठीक है। और मैनेजमेंट जरूरी नहीं है कि मैनेजमेंट केवल स्कूल में भी हो। मैनेजमेंट आप देखेंगे होटल मैनेजमेंट, आप देखेंगे हॉस्पिटल में भी मैनेजमेंट होता है, आप देखेंगे होटल में मैनेजमेंट होता है, आप देखेंगे हर जगह मैनेजमेंट होता है। तो मैनेजमेंट क्या है भाई, एक उद्देश्यपूर्ण प्रक्रिया होती है। दूसरा, सर्वव्यापी है दोस्तों, सर्वव्यापी है का मतलब दोस्तों मैनेजमेंट वन जैसे बताया हर जगह मैनेजमेंट का काम होता है, कोई एक फिक्स मैनेजमेंट नहीं, मैनेजमेंट का हर जगह काम होता है। प्रबंधन बहुआयामी होता है, मतलब मल्टी डायमेंशनल होता है। मल्टी डायमेंशनल मतलब सारी चीज़ों को देखना रहता है, पढ़ाई कैसे चल रही है, बच्चे का admission, examination form, practicals, absent, scholarship, तो सारी चीज़ें उसको देखना पड़ता है। एक बहुआयामी प्रक्रिया है। इसमें कार्य का प्रबंधन, कौन-कौन से कार्य हो रहे हैं, कौन व्यक्तियों का प्रबंधन और परिचालन का प्रबंधन, मतलब दोस्तों कार्य कौन-कौन से कार्य हो उसको भी मैनेज करना है, कौन-कौन टीचर हैं, लोग हैं, उनको भी मैनेज करना है, और जो जो ऑपरेशंस चल रहे हैं उसको भी मैनेज करना होता है। Management of work, management of people, management of operations, ठीक है। इसको आप एक्सप्लेन कर देंगे, बहुत अच्छा एक्सप्लेन कर दीजिएगा। हालांकि मैंने यहाँ पे एक्सप्लेन किया हुआ है, मैं आपको दिखाता हूँ। और कुछ और विशेषताएं देख लीजिए। मैंने, अ, प्रबंधन एक सतत प्रक्रिया, सतत प्रक्रिया का मतलब मैनेजमेंट हमेशा चलती रहती है। जैसे मान लीजिए अभी आप एक मैनेजर की पोस्ट पे हैं या फिर आप मैनेजमेंट देख रहे हैं, आप नहीं रहेंगे फिर कल किसी और को मैनेजमेंट देखना पड़ेगा। ऐसा नहीं कि आप एक बार मैनेजमेंट ले लिए, एक साल देख लिए, फिर अगले साल नहीं, ऐसा नहीं। एक सतत प्रक्रिया, कंटिन्यूस आपको चलाना पड़ेगा, कंटिन्यूस आपको मैनेज करना पड़ेगा। प्रबंधन एक सामूहिक क्रिया है, याद रखिएगा। ये, ये ऐसा नहीं कि इंडिविजुअल आप काम करेंगे। मैनेजमेंट के अंदर आपके प्रिंसिपल्स हैं, आपके मैनेजर हैं, आपके सेक्रेटरी हैं, आपके बहुत सारे स्टाफ, कुछ एच ओ डी होते हैं, तो बहुत सारे ये ग्रुप ऑफ पीपल मिलकर काम करता है, इंडिविजुअल नहीं कर सकते। तो प्रबंधन management is the collective act, एक सामूहिक क्रिया है, सामूहिक प्रक्रिया है। अच्छा, प्रबंधन एक अमूर्त है। अमूर्त का मतलब इंटेंजिबल। प्रबंधन व्यक्ति तो दिखाई देते हैं लेकिन कैसे मैनेज हो जाता है चीज़ों को वो दिखाई नहीं देता। अमूर्त का मतलब वो चीज़ें जिसे आप छू नहीं सकते, जिसे आप देख नहीं सकते, बस उसे महसूस कर सकते हैं ये काम हुआ है। तो वैसे ही क्या है भाई, एक इंटेंजिबल प्रोसेस है, एक अमूर्त प्रक्रिया है। लिख लेंगे, कोई दिक्कत, कोई दिक्कत नहीं, बहुत अच्छा, बहुत समझदार हैं बच्चों। कैरेक्टर, प्रबंधन की विशेषताएं, कैरेक्टरिस्टिक्स ऑफ, यही तो हम देख रहे थे प्रबंधन की विशेषताएं। चलिए कुछ और, हाँ देखिए जो मैंने कहा ना कि एक्सप्लेन, तो यहाँ पे वन बाई वन उद्देश्य यहाँ पे एक्सप्लेन किया गया है कि यह एक उद्देश्यपूर्ण प्रक्रिया है, जैसे कि शैक्षिक, व्यावसायिक, इस तरीके के कुछ उद्देश्य होते हैं। तो इसमें बहुत ज़्यादा एक्सप्लेन करने की जरूरत नहीं है, मैं इसका पीडीएफ आपको दे दूंगा, आप इससे पढ़ लीजिएगा। बाकी है वही सर्वव्यापी का मतलब, अ, इसको देखना पड़ता है क्या प्रॉफिट हुआ, क्या लॉस हुआ, कैसे काम चल रहा है, ठीक है। चलिए, अब बहुआयामी होता है, मल्टी डायमेंशनल, इसमें कई चीज़ें शामिल होते हैं, इसको काम देखना होता है, इसको व्यक्तियों को देखना होता है। तो ये आगे बस एक्सप्लेन किया गया है, इसको वर्ड में लिखा गया है। आप, मैं पीडीएफ भेज दूंगा, नीचे डिस्क्रिप्शन में एक WhatsApp Group का लिंक होगा, Lucknow university BEd WhatsApp group है। तो अगर आप उससे नहीं जुड़े हैं, मेरी रिक्वेस्ट है आपसे, उससे जुड़ जाइएगा। बहुत कम बच्चे हैं, अच्छे बच्चे, पढ़ने वाले बच्चे हैं, खामोश रहने वाले बच्चे हैं, फालतू मैसेज नहीं करते हैं उसमें, तो आप उसमें ऐड हो जाइएगा। प्रबंधन एक सतत प्रक्रिया है, जैसे मैंने आपको बताया, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं। प्रबंधन एक सामूहिक कलेक्टिव एक्ट है, सब लोग मिलकर इसमें काम करते हैं, ठीक है, बहुत अच्छा। अ, प्रबंधन एक अमूर्त प्रक्रिया है। प्रबंधन प्रक्रिया भौतिक रूप से देखा नहीं जा सकता, परंतु इसकी उपस्थिति को अनुभव किया जा सकता है, ठीक है। चलिए, बहुत अच्छा।
उद्देश्य की बात कर लेते हैं, एक लास्ट पॉइंट, लास्ट आप उद्देश्य, हालांकि आपको पता है उद्देश्य यही होता है कि सही से काम कराना, शैक्षिक उद्देश्यों की प्राप्ति करना ही वास्तव में किसी भी स्कूल मैनेजमेंट का काम होता है कि जो आप बच्चों को पढ़ा रहे हैं वो सही से पढ़ा लें, ठीक है। फिर भी इसके अलावा कुछ उद्देश्य होते हैं। उद्देश्य का मतलब दोस्तों, पहला तो मान लीजिए मैनेजमेंट ऐसा हो कि आपका स्कूल चलता रहे, कॉलेज फंक्शन ऐसा नहीं कि स्कूल ही बंद हो जाए। तो पहला तो ये ऑब्जेक्टिव्स हो जाएगा, संगठनात्मक उद्देश्य मतलब ऑर्गेनाइजेशन ऑब्जेक्टिव ये होगा कि पहला भाई आपका स्कूल में कॉलेज आपका चलता रहे। दूसरा दोस्तों प्रॉफिट हो, लॉस में ना चला जाए। मैनेजमेंट ये संभालना होता है कि आपका प्रॉफिट हो, लॉस ना हो जाए और ग्रोथ होता रहे, ठीक है, आप, आप ग्रो करते रहें, ठीक है। अब इसके अलावा कुछ सामाजिक उद्देश्य भी हैं और कुछ इंडिविजुअल व्यक्तिगत उद्देश्य भी हैं, ठीक है। तो आइए ज़रा इसको देख लेते हैं, अगर आप देखना चाहें तो देख ले सकते हैं, ठीक है। पहला जीवित रहने का मतलब यही है दोस्तों कि मैनेजमेंट ऐसा काम करे, मैनेजमेंट का एक उद्देश्य होता है कि अपने ऑर्गेनाइजेशन को, अपने संस्था को कंटिन्यू रखे, ऑन गोइंग रखे, प्रोग्रेस में रखे, जीवित रखे, सदैव चलने वाला रखे, ठीक है। मैनेजमेंट ऐसा ना हो कि उसको उस संस्था को बंद करना पड़े। यहाँ से बात समझ में आ गई। तो ये हो गई मैनेजमेंट का एक उद्देश्य। दूसरा लाभ प्रॉफिट। देखिए हर एक संस्था को लाभ की ज़रूरत होती है, हर एक संस्था लाभ के लिए कार्य करती है, हर एक संस्था हानि से बचती है, मतलब लॉस से बचती है। तो मैनेजमेंट का एक ये भी उद्देश्य होता है कि अपने ऑर्गेनाइजेशन को, अपनी संस्था को ज़्यादा से ज़्यादा प्रॉफिट करा सके। ग्रोथ, मैनेजमेंट अपने आप में हमेशा ग्रोथ देखना चाहता है, अपने इंस्टीट्यूट में, अपने कॉलेज में, अपने या जो भी हो मैनेजमेंट जिस ऑर्गेनाइजेशन में काम कर रहा है उसमें हमेशा एक ग्रोथ, एक उसका वृद्धि देखना चाहता है, चलिए बढ़ोतरी देखना चाहता है। सामाजिक उद्देश्य देख लीजिए। देखिए हर एक चीज़ का एक उद्देश्य होता है। तो प्रबंधन का उद्देश्य समाज के लाभों की रचना करना। संगठन चाहे व्यावसायिक हो गैर व्यावसायिक हो, समाज का अंग होने के कारण उसे कुछ सामाजिक दायित्व को निभाना पड़ता है। जैसे मान लीजिए कोई अगर, अ, हॉस्पिटल चला रहा है तो उसका एक दायित्व है, उसकी मैनेजमेंट का एक दायित्व है कि लोगों को ज़्यादा से ज़्यादा फ़ायदा कर सके, ठीक है। अगर आप स्कूल चला रहे हैं तो स्कूल मैनेजमेंट का एक उद्देश्य होना चाहिए, सामाजिक उद्देश्य, कि समाज में प्रेम, स्वास्थ्य, सद्भाव बना रहे, ठीक है। वैसे ही अगर आप होटल चला रहे हैं तो आपका ये हो कि ज़्यादा से ज़्यादा खाना वेस्ट ना हो, ठीक है। तो एक सामाजिक उद्देश्य होता है। इसका अभिप्राय यह है कि समाज के विभिन्न अंगों के लिए अनुकूल आर्थिक मूल्यों की रचना करना, उत्पादन के विभिन्न पर्यावरणीय पद्धति अपनाना, समाज के लोगों से वंचित वर्गों को रोजगार के अवसर प्रदान करना तथा कर्मचारियों के लिए पर्याप्त सुविधा प्रदान करना भी इसमें शामिल है। मैनेजमेंट का ये भी जरूरी है भाई कि हम अपने जो भी कर्मचारी हैं, जो भी टीचर्स हैं, जो भी, अ, अपॉइंटेड लोग हैं, उनके लिए हम सही साधन का इंतजाम करें। Got it, very good. व्यक्तिगत उद्देश्य मतलब कोई भी संगठन उन लोगों से मिलकर बना होता है, उनका व्यक्तिगत पृष्ठभूमि, अनुभव, उद्देश्य अलग अलग होता है। अब जो लोग मैनेजमेंट में हैं उनका भी कुछ उद्देश्य होता है, उनको भी टाइम से सैलरी मिले, उनका भी स्वास्थ्य ठीक रहे, उनके भी कुछ प्रॉफिट हो, तो यहाँ से आप व्यक्तिगत उद्देश्य पर लिख सकते हैं। चलिए इतना लिख लेंगे दोस्तों। एक लास्ट पॉइंट है, लास्ट पॉइंट के बाद इस वीडियो को हम समाप्त करेंगे।
अगर हम नेचर की बात कर लेते हैं, मैनेजमेंट का नेचर क्या होता है, तो क्या आप मानेंगे कि मैनेजमेंट एक आर्ट है, कला है, ठीक है। कला, देखिए जब आप कला कहते हैं तो कला का मतलब क्या होता है? कला का मतलब ये होता है ना कि आप अपने अनुसार अपने स्किल से इसको और बेहतर। कलाकार क्या करता है, कोई पेंटिंग करता है तो किसी ने, आपने कह दिया कि आपको एक स्कूल का पेंटिंग करना है, अब किसी ने कुछ बनाया, किसी ने कुछ बनाया, अपनी सोच से, अपनी कौशल से, अपनी स्किल से उसको बेहतर बनाते हैं, तो हम इसको आर्ट कहते हैं। जैसे सिंगिंग हो गया, सिंगिंग में लोग कितने अच्छे अच्छे से गाने गाते हैं, तो ठीक वैसे ही मैनेजमेंट भी एक आर्ट है, एक कला है, सबसे नहीं हो पाता है। आपकी जितनी बेहतर कौशल होगी, आपकी जितनी अच्छी स्किल्स होगी, आप जितने मेच्योर होंगे, आप जितने अनुभवी होंगे, उतना बेहतर चला सकते हैं। तो ये एक कला है, ठीक है। साइंस का मतलब क्या होता है, विज्ञान का मतलब, इसके कुछ फिक्स नियम होते हैं। तो जी हाँ, मैनेजमेंट के भी कुछ फिक्स नियम होते हैं, मैनेजमेंट के भी कुछ फिक्स प्रिंसिपल होते हैं, मैनेजमेंट के भी कुछ फिक्स काम होते हैं। तो जब फिक्स काम हो तो यहाँ पे एक साइंस के रूप में भी काम करता है। तो हम कह सकते हैं कि मैनेजमेंट एक आर्ट भी है, मैनेजमेंट एक साइंस भी है, प्रबंधन एक कला भी है, प्रबंधन एक विज्ञान भी है। चलिए तो दोस्तों ये आपका लास्ट, अ, स्लाइड होने वाला है, इसके बाद मैं वीडियो को समाप्त करूंगा। एक चीज़ मैंने अभी तक जो नहीं कही, मैं वो आपसे कहना चाहूँगा कि प्लीज़, अ, अगर पसंद आई हो तो लाइक कर दीजिएगा, कमेंट में अपनी राय प्रतिक्रियाएं जरूर दीजिएगा। इसका पीडीएफ मैं अपने WhatsApp Group पे भेज दूंगा, नीचे डिस्क्रिप्शन में WhatsApp Group का लिंक है, उससे जुड़ जाइएगा, जरूर जुड़ जाइएगा, ठीक है। अच्छे बच्चे हैं, लखनऊ विश्वविद्यालय के अच्छे बच्चे हैं, तो आप वहाँ से जुड़ जाइएगा। अब अगला सवाल है प्रबंधन की आवश्यकता एवं महत्व। ये सवाल पूछ देता है, ये सवाल एग्जाम्स में आया हुआ है, तो आप इसको इंपॉर्टेंट कर लीजिए, ठीक है। प्रबंधन की आवश्यकता क्या है, प्रबंधन का महत्व क्या है। अभी तक आप इतना जान चुके हैं कि आराम से इसको लिख सकते हैं, मगर कुछ और शब्दों को देखिए, कुछ और पॉइंट्स को देखिए, ये भी आपको हेल्प करेगा। चलिए, प्रबंधन सामूहिक लक्षण को प्राप्त करने में सहायक होता है, ठीक है। मानवीय संबंधों में सहायक, मानवीय संबंध मतलब वही कोऑर्डिनेशन, संतुलन बनाए रखना, ठीक है। समाज के विकास में सहायक होता है मैनेजमेंट। वैसे मैंने बताया ना कि मैनेजमेंट का एक सामाजिक उद्देश्य भी होता है, मैनेजमेंट का एक सोशल, अ, रिस्पॉन्सिबिलिटी, सामाजिक दायित्व भी होता है, ठीक है। कार्य को संगठित करने में सहायक होता है, ठीक है, ऑर्गेनाइज करने में। बात देखिए, घू-, बात घूम फिर के यही आएगी, P O S D C O R B, इसको याद रखेंगे, सारा काम हो जाएगा, ठीक है। संस्था की गुणवत्ता में सहायक, उसकी क्वालिटी को इम्प्रूव करना, ठीक है। प्रबंधन क्षमता में वृद्धि, मानवीय एवं भौतिक संसाधनों स्रोतों का संकलन तथा उनमें समन्वय। मानवीय एवं भौतिक स्रोत मतलब आपके पास टीचर भी है और आपके पास ब्लैक बोर्ड भी है, मशीन भी है, किताबें भी हैं, लाइब्रेरी भी है, इन सब का कोऑर्डिनेशन, इंसान को इंसान की तरह ट्रीट करें, मशीन को मशीन की तरह ट्रीट करें, तो इन सब का संकलन, उन सब का समन्वय, सबका कोऑर्डिनेशन और कोऑपरेशन काम कराना किसका है, मैनेजमेंट का है। तो ये इंपॉर्टेंस होता है, सबका बंदोबस्त करना, सबका को, को ठीक से चलाना, ये मैनेजमेंट का, का काम होता है। प्रबंधन विकास क्या दिशा निर-, विकास का दिशा निर्देश दिशा निर्देशन है। प्रबंधन ही बताता है कि किस तरीके से आपको प्रोग्रेस करना है। अब मान लीजिए किसी मैनेजमेंट का यही मकसद हो कि हमें पैसा कमाना है, फिर वहाँ पे तो एजुकेशन गया, गया कि नहीं गया, तो जिस हिसाब से मैनेजमेंट रहेगा उसी हिसाब से काम होगा। तो मैनेजमेंट का क्या भाई एक ये भी आवश्यकता है और ये भी महत्व है कि वो सही दिशा निर्देश करे, व्यक्तिगत उद्देश्य की प्राप्ति में सहायक, तो ये भी क्या है, मैनेजमेंट की आवश्यकता एवं महत्व है। तो बस दोस्तों इस वीडियो को हम यहीं समाप्त करेंगे। और इस वीडियो में मैं जैसा कि आपको बताया कि लखनऊ विश्वविद्यालय, एक सेकेंड, एक सेकेंड, हाँ, जैसा मैंने आपको बताया कि लखनऊ विश्वविद्यालय के बीएड सेकंड सेमेस्टर का हम फर्स्ट यूनिट देख रहे थे। फर्स्ट यूनिट में आपको तीन पॉइंट पढ़ना था, मैनेजमेंट, स्कूल मैनेजमेंट, दूसरा क्लासरूम मैनेजमेंट और तीसरा था स्काउट, स्कॉट, हाँ स्कॉट, तो शॉर्ट, हाँ short, short analysis, short analysis, इन तीन टॉपिक को देखना था। जो फर्स्ट टॉपिक मैंने आपको बताया ना प्रबंधन, यहाँ से डेफिनेटली आपको एक सवाल आएगा। इसी चीज़ को एक बार दोबारा देख लीजिए, पीडीएफ में भेज दूंगा, वहाँ से पढ़ लीजिएगा। इससे ज़्यादा आपको कुछ नहीं पढ़ना है। अगर आपने इतना पढ़ लिया तो ये आपके लिए काफ़ी है, ठीक है। तो यहाँ तक हो गई प्रबंधन की आवश्यकता महत्व। अगले वीडियो में हम देखेंगे क्लासरूम मैनेजमेंट। अगले रूम वीडियो में हम क्या देखेंगे दोस्तों, क्लासरूम मैनेजमेंट देखेंगे, कक्षा कक्ष प्रबंधन देखेंगे और इस तरीके से अगले वीडियो में ही आपका फर्स्ट यूनिट कंप्लीट कर दूंगा। इस वीडियो में फिलहाल इतना ही। देखिए कितनी देर हुआ, आप पच्चीस मिनट, इतना तो आप दे सकते हैं ना, पच्चीस से छब्बीस मिनट तो आप हमें दे ही सकते हैं, ठीक है। और आपको पता भी नहीं चला, आपने एक यूनिट पढ़ लिया और आपका एक यूनिट तैयार हो गया। बस आप एक काम करिएगा, इस वीडियो को एक, इस पीडीएफ को एक बार और देख लेंगे ना तो सारा डाउट क्लियर हो जाएगा, ठीक है। एग्जाम के लिए आप देख रहे हैं, एग्जाम आपका करीब है तो बस एक बार और देख लीजिए, एग्जाम से पहले एक बार पच्चीस मिनट देख लीजिएगा, काम खत्म। आपका एक चैप्टर यहाँ से सोलह नंबर आप यहाँ पे कहीं नहीं गया, सोलह नंबर आपको लिख के आ जाएगा। एक और ख़ास रिक्वेस्ट, देखिए मेहनत लगती है, मेहनत से बनाना पड़ता है, वीडियो बनाना पड़ता है, रिकॉर्ड करना पड़ता है, एडिटिंग करना पड़ता है, आपके सब्जेक्ट्स को पढ़ना पड़ता है। मेरे पास आपका सब्जेक्ट है, हालांकि मुझे बीएड का पेपर नहीं देना Lucknow University में, मैं दूसरे यूनिवर्सिटी से ऑलरेडी बीएड कर चुका हूँ, मगर फिर भी मैं आपके लिए लेके आया हूँ। तो मुझे अच्छा लगेगा अगर आप इसको शेयर करेंगे, अपने दोस्तों को कहेंगे कि आओ जुड़ो, अच्छा ग्रुप है, पढ़ाई की बातें होगी, राजनीति धर्म फालतू का ये सब काम नहीं होगा, अच्छी बातें होंगी। सब्सक्राइब करिए चैनल को, जुड़ जाइए, लाइक कर दीजिए वीडियो को, कमेंट में राय प्रतिक्रिया दीजिए, अपने दोस्तों तक शेयर करिए, उनसे भी कहिए जुड़े और उनसे भी कहिए कि और लोगों को जोड़ें। इस तरीके से एक टीम बनाते हैं, एक साथ पढ़ाई करते हैं। WhatsApp Group का लिंक है डिस्क्रिप्शन में, जुड़ जाइए, वहाँ आपको पीडीएफ मिल जाएगा। अन्यथा आप मुझे यहाँ से Insta gram पे फॉलो करके मैसेज कर सकते हैं, मैं वहाँ भी आपको पीडीएफ दे दूँगा, कोई चार्जेस नहीं, नो कॉस्ट, टोटली फ्री मिल जाएगा आपको। बस एक चीज़ है, क्या पढ़िए, अच्छे से पढ़िए, समझते रहिए। बहुत शुक्रिया इस वीडियो को देखने के लिए। अगले वीडियो में हम देखेंगे क्लासरूम मैनेजमेंट को और अगले वीडियो में इस यूनिट को ख़त्म करेंगे। बहुत शुक्रिया। जय हिंद, जय भारत। पढ़ते रहिए, आगे बढ़ते रहिए। जय हिंद।